हाँ तो भाई जैसा कि आप सब जानते हैं, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के Offline Exam जो है वो मई में कंडक्ट होने वाले हैं, ठीक है ना। ऐसे में भाई स्टूडेंट्स के मन में एक डाउट बहुत आ रहा है कि हम Offline Exam की तैयारी जो है वो कहाँ से करें, ठीक है। तो टेंशन मत लो, इस वीडियो में भाई आपको चार से पाँच तरीके बताऊँगा जिससे आप अपनी Offline Exam की जो है तैयारी कर सकते हो। इस वीडियो में जो मैं आपको चार से पाँच तरीके बताने वाला हूँ, हो सकता है वो किसी सब्जेक्ट के लिए यूज़फुल ना हो, बट थ्योरेटिकल सब्जेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं। अगर आप एक तरीके को भी अप्लाई करते हो ठीक से तो आप थ्योरेटिकल सब्जेक्ट में ईजिली जो है पास आउट हो जाओगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे आपके एक छोटे से डाउट की। भाई बहुत से लोगों को ये कन्फ्यूज़न हो रही है कि भाई Offline Exam जो है वो होते कैसे हैं, क्या उनका प्रोसीजर होता है। तो भाई इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाके उस वीडियो को वॉच आउट कर लीजिएगा, आपका Offline Exam का जो प्रोसीजर है समझ में आ जाएगा बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। बात करते हैं अब यहाँ पे पहले तरीके की कि आपको कैसे प्रिपरेशन करनी है। तो भाई पहला जो तरीका है वो बहुत बेसिक सा है, आप लोगों को ऑलमोस्ट सबको पता ही है, ठीक है ना। अब बट फिर भी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ, because बहुत से लोग जो हैं वो अभी भी अप्लाई नहीं कर रहे हैं इस प्रोसेस को, ठीक है। तो पहला प्रोसेस भाई यही है कि एस की वेबसाइट पे जो स्टडी मटेरियल है पीडीएफ फॉर्म में, आप उन्हीं से जो है पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, आपसे जितना हो पा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप भाई बच्चों का ये भी डाउट आता है कि भाई हमसे बुक्स डाउनलोड नहीं हो रही है या हमसे हमारी जो बुक्स हैं वो इंग्लिश मीडियम में है जबकि हमारा हिंदी मीडियम है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ भाई, अगर आपको बुक्स डाउनलोड नहीं हो रही है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप whatsapp करके बोल दीजिएगा, हमारी टीम जो है आपको बुक्स जो है डाउनलोड करके दे देगी, सिलेबस डाउनलोड करके दे देगी, ठीक है। रही बात भाई यहाँ पे आपके बुक्स जो है हिंदी मीडियम में नहीं है तो आप गूगल पे जाइए, ट्रांसलेट कर लीजिए, ठीक है। गूगल पे इजी सा प्रोसेस है ट्रांसलेट करने का, ठीक है। कॉपी पेस्ट वाला सीन है। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता तो आप यूट्यूब पे एक बार सर्च करके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि गूगल से ट्रांसलेट कैसे करते हैं, समझ में आ चुका होगा, ठीक है। इसी प्रोसेस में एक बात और ऐड करना चाहूँगा, देखो भाई ऑफलाइन क्लासेस जो हैं वो बहुत से स्टूडेंट्स की लग रही हैं, गर्ल्स की, और बहुत सारे स्टूडेंट्स की नहीं लग रही है। तो भाई जिन भी स्टूडेंट्स की जब भी क्लासेस लगेंगी अपडेट कर दूँगा। फिलहाल जिनकी क्लासेस हो रही हैं और जिनकी लगने वाली हैं क्लासेस, तो भाई मेरा ओपिनियन आप लोगों के लिए यही है, प्लीज़ अगर आप रेगुलर क्लासेस जा सकते हैं एस की ऑफलाइन क्लासेस में तो प्लीज़ ज़रूर जाइएगा अगर आपको Offline Exam में पास आउट होना है अच्छे मार्क्स से, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई ओपिनियन भाई जो स्टूडेंट्स जा रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं ऑफलाइन क्लासेस, उनके ओपिनियन से एक बात ये समझ में आई है कि भाई ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाई जो है वो बहुत अच्छी करा रहे हैं टीचर, बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग की जब भी नंबर आएगा क्लासेस का, आप भी ज़रूर जाना, अटेंड करना, तो फिर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तैयारी आपकी ऑटोमेटिक हो जाएगी, ठीक है। बात करते हैं भाई यहाँ पे दूसरे तरीके की। दूसरा तरीका सिंपल सा है, कुछ नहीं करना आपको, बस पिछले जो दो तीन साल के क्वेश्चन पेपर होते हैं उनके क्वेश्चंस की आंसर्स की तैयारी करनी है, बस इतना सा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई आप लोग खुद नोटिस कर रहे होगे पिछले जो क्वेश्चंस पे होते हैं बस उन्हीं को रिपीट कर दिया जाता है हर साल, बस कुछ नहीं करते भाई, लैंग्वेज घुमा देते हैं और कुछ नहीं करते, बस उसी से आपको लगता है कि क्वेश्चन जो है वो चेंज हुआ है, ठीक है। टॉपिक ऑलमोस्ट सेम ही होता है उन क्वेश्चन का, ठीक है। तो आप लोगों को भाई क्वेश्चन की तैयारी करनी है। अब क्वेश्चन पेपर आपको पिछले साल के मिलेंगे कहाँ से, तो देखो भाई इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के ऊपर, तो उस वीडियो का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जाके वॉच आउट कर लेना, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब उन क्वेश्चंस के आंसर कहाँ मिलेंगे, तो भाई गूगल सर्च कर लेना, यूट्यूब लेक्चर के थ्रू आप सर्च कर लेना, आपको आंसर भी मिल जाएंगे। आपने ओपन बुक एग्जाम दे रखा होगा, उसमें आपने बहुत आंसर ढूंढे होंगे, ठीक है। तो आप लोगों को आंसर ढूंढना आता ही होगा। अगर आप इन सब चोचलेबाजी से बचना चाहते हो तो भाई आप लोगों को थोड़े पैसे खर्च करने पड़ेंगे। पैसे खर्च करने के लिए मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई मार्केट में टेन ईयर नाम से एक बुक आती है जिसमें भाई प्रीवियस जो क्वेश्चन पेपर होते हैं उनका सॉल्यूशन होता है, ठीक है ना, यानी कि क्वेश्चन भी होते हैं और उसमें आंसर भी दे रखे होते हैं। तो वो टेन ईयर जाके आप किसी भी बुक स्टोर पे ख़रीद लीजिएगा, जाके बोल दीजिएगा कि भाई हमें एस के इस सब्जेक्ट के इस सेमेस्टर के टेन ईयर चाहिए, आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप उनकी भी प्रिपरेशन जो है कर सकते हैं उनसे, ठीक है। तो आप लोगों को पैसे खर्च करना है पैसे खर्च कीजिए, अदरवाइज़ आपको फ्री का जुगाड़ जो है बता दिया। तो भाई बात करते हैं यहाँ पे तीसरे तरीके की। तीसरा तरीका भी बिल्कुल सिंपल सा है, कुछ नहीं करना, बस आपको अपने जो स्टडी मटेरियल है एस की वेबसाइट पे उसमें टॉपिक्स देखना है, या आप अपने सिलेबस में भी टॉपिक्स जो है देख सकते हो। जो भी आपके टॉपिक्स हैं वो आपको गूगल सर्च करके देखने हैं और साथ ही साथ अपने जो यूट्यूब है यूट्यूब पे भी सर्च करके देख लेने हैं। फॉर एग्जांपल भाई हमारा टॉपिक मान लेते हैं हमारा मार्क्सवाद है या गांधीवाद है, तो हम यहाँ पे सर्च करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो भाई मार्क्सवाद जो हमारा टॉपिक है ये हमने सर्च कर लिया। अब नीचे आओगे तो भाई इसके इसके रिगार्डिंग विकीपीडिया भी दे रखा है और भी बतेरे आर्टिकल जो है आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इन पर भाई क्लिक करोगे आप तो आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा भाई मार्क्सवाद के बारे में। तो ये कोई गलत नॉलेज नहीं दे रखी होती है, आप यहाँ से गूगल के जो आर्टिकल होते हैं यहाँ से मार्क्सवाद के बारे में पढ़ सकते हैं। ऐसे भाई अपना टॉपिक्स जो है सर्च करके आप इजीली पढ़ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज भी जो है वो ज़्यादा टफ नहीं दे रखी होती एस की जो बुक्स है उससे तो अच्छी लैंग्वेज आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे भाई ऐसे करके आप अपने टॉपिक्स जो है पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ भाई आपको यूट्यूब पे भी लेके चलता हूँ मैं। तो देखो भाई अब मैं यूट्यूब पे आके मैंने यहाँ पे मार्क्सवाद जो है वो सर्च कर लिया, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आप देख सकते हो कितनी सारी आपको जो है वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। इन वीडियो में भाई बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा होगा कि मार्क्सवाद क्या है। हालांकि इसमें ये नहीं लिख रखा कि ये बीए की हैं या बीकॉम वगैरह की हैं, बट इसमें आप लोगों को एक्सप्लेनेशन जो है मिल जाएगा, उल्टा एडवांस लेवल का एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप भाई ऐसे यूट्यूब की हेल्प से और गूगल की हेल्प से भी अपने टॉपिक को सर्च करके पढ़िए, ना कि भाई क्वेश्चंस को सर्च करके पढ़ना है, ना ही आपको अपना सिलेबस देखना है। अपने सिलेबस में जो टॉपिक्स होते हैं ना उन्हें सर्च करके पढ़िए, तो आपको ईजिली जो है अपना मटेरियल जो है गूगल पे भी मिल जाएगा और अपना यूट्यूब पे भी मिल जाएगा और वहाँ से आप ईजिली जो है पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो बस भाई यही तीन तरीके थे मेरे पास और ये तीनों तरीके जो है अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिए। आप भाई इन तीन तरीके में से एक भी अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो तो ईजिली जो है पास आउट हो जाओगे, ठीक है। भाई इन्हीं तीनों तरीकों को फॉलो करके मैं भी अपनी पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं भी सिक्स सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स का, ठीक है। जब मैं पास आउट हो सकता हूँ भाई, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है पास आउट होने का, तो आप लोग क्यों नहीं हो सकते इन्हीं तीन तरीके से पास आउट। तो भाई पढ़ना आप लोगों के हाथ में, सबसे पहले आप पढ़ाई जो है वो स्टार्ट करो, फिर तो आपको ऑटोमेटिक और तरीके जो है मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक छोटी सी टिप्स और देता हूँ, ठीक है। देखो भाई अगर आप लोगों के पास थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, ठीक है, अगर आप लोगों के पास थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है और आप Offline Exam देने गए हो, अब Offline Exam में भाई मान लेते कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जो हमने पढ़ा ही नहीं है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हम, हमारा क्वेश्चन ये आ गया कि भाई मार्क्सवाद की शुरुआत कहाँ से हुई और हमें इसका पता ही नहीं है, हमने पढ़ा ही नहीं है, बट हमने ये ज़रूर पढ़ा है मार्क्सवाद क्या है, मार्क्सवाद का अर्थ क्या है, मार्क्सवाद की विशेषता क्या है, या कार्ल मार्क्स वगैरह कौन थे, हमने ये सब पढ़ा है। बट हमने यही नहीं पढ़ा कि भाई मार्क्सवाद की शुरुआत कहाँ से हुई और क्वेश्चन हमारा यही है। तो भाई उस क्वेश्चन को खाली मत छोड़ के आ जाना, जो भी आपने उस क्वेश्चन से रिलेटेड पढ़ा होगा ना, फॉर एग्जांपल मैंने मार्क्सवाद से रिलेटेड ये पढ़ा था, मार्क्सवाद का अर्थ क्या है, विशेषता क्या है, महत्व क्या है, ये सब चीज़ें पढ़ी थी, तो वही अच्छे से वेल डिफाइन कर देना उस क्वेश्चन में, आपको नंबर ईजिली मिल जाएंगे पास आउट होने लायक, ठीक है ना। क्वेश्चन को खाली छोड़ के आओगे तो आप भाई फेल हो जाओगे, बट अगर वेल डिफाइन कर दोगे जितनी भी आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड नॉलेज होगी तो आपको ईजिली जो है नंबर दे दिए जाएंगे पास आउट होने लायक, ठीक है। तो आप लोगों को ये टिप जो है समझ में आ गई होगी, बट इतना समझ लेना भाई आपका आंसर बस खाली नहीं होना चाहिए और वेल डिफाइंड होना चाहिए, तभी आपको मार्क्स जो है अच्छे मिलेंगे और ईजिली पास आउट आप हो जाओगे, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।